नमस्कार, मैं हूं विदिशा शांडिल्या और आप सब देख रहे हैं मेरे साथ Samachar Express. करनाल पुलिस ने राहगीरों पर चाकू से हमला करने वाले आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों के खिलाफ थाना शहर करनाल में 3 अलग अलग शिकायतें आई थी, जिसके आधार पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ 3 अलग अलग मामले दर्ज किए थे। आपको बता दें कि 22 अक्टूबर की रात को 2 मोटरसाइकिल सवार 6 अज्ञात युवकों द्वारा राहगीरों को चाकू मारकर घायल कर दिया गया था, जिसके बाद पीड़ितों द्वारा पुलिस को शिकायत की गई थी। करनाल के थाना शहर में अलग अलग 3 मामले दर्ज कर पुलिस ने जांच तफ्तीश शुरू की थी। जांच तफ्तीश के दौरान पुलिस वारदात को अंजाम देने वाले 4 आरोपियों के नजदीक पहुंची। आरोपी योगेश निवासी काली माता मंदिर सदर बाजार करनाल, शुभम निवासी भीमनगर करनाल, नितिन निवासी न्यू वाल्मीकि बस्ती करनाल व सागर निवासी मोची मोहल्ला सदर बाजार करनाल को गिरडा पीर मुनक रोड से काबू किया गया। मामले का खुलासा करते हुए उप पुलिस अधीक्षक जगदीप सिंह दून ने बताया कि आरोपियों ने अपने अन्य 2 साथियों सहित 2 मोटरसाइकिलों पर सवार होकर नशे की हालत में राहगीरों पर चाकुओं से वार कर उनको घायल किया था। अब तक पूछताछ पर इनके अन्य साथियों के नाम भी जांच में आ चुके हैं, जिनके विरुद्ध कार्रवाई की जा रही है। अब पुलिस आरोपियों को अदालत में पेश कर रिमांड लेगी। साथ ही वारदात में इस्तेमाल मोटरसाइकिल व चाकुओं को बरामद किया जाएगा।
के लिए जो क्राइम है, सबसे पहले तो हमारी ड्यूटी है कि प्रिवेंशन, कोई भी क्राइम है इसका प्रिवेंशन है। एक तो हमारी पेट्रोलिंग, हमारी राइडर वगैरह और इनकी सभी की स्ट्रेंथ डबल कर दिया हर एक थाने में, शहर से संबंधित जो शहर के जितने थाने हैं वो हमें डबल इसकी वो हो गई है। फुट पेट्रोलिंग अलग से तिवारी की, जिस तरह बाजार में जिसमें नहीं जा सकते तो दिन की अलग से है, और शाम का जो टाइम है जब तक बाजार बंद नहीं हो जाता उसके लिए एक अलग से पेट्रोलिंग हमारी इसमें। अकेले आदमी को देख के नहीं, और इसमें यही था कि भाई इनकी अभी पूछताछ में यही आया कि भाई कोई लूट की या और कोई चीज़ की, लेकिन यही था कि भाई दहशत फैलाने के लिए उसमें था।
सर, इनके रिकॉर्ड की अगर बात की जाए तो इनका रिकॉर्ड क्या है, रिकॉर्ड इनका?
अभी हमने गिरफ्तार किया है, इनका सारा रिकॉर्ड है ना, क्रिमिनल रिकॉर्ड, कोई इसमें और कोई चीज़ होगा या इनका कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड होगा तो उसके बारे में हमें अपने रिकॉर्ड से और अदर थानों से रिकॉर्ड से ना उसका पता करेंगे।
सर, जिन पे हमला किया गया था वो लोग कहाँ कहाँ के थे?
तो इसमें जो हमारे हमला किया था कि भाई अलग अलग एक दूसरे को जानते भी नहीं थे, तीनों भी नहीं जानते थे, ये सब अलग अलग उसमें थे, लेबर टाइप सारे जो अपने डेली कमाना डेली खाना लेबर टाइप में उसमें थे।
जैसे अखबार में छपा के राइस मिल से दूध लेने जा बाहर निकला था तो चाकू मार दिया, और ऐसे एक मतलब राह चलते हुए।
हाँ जी, राह चलते हो उसको वो किया था।
किसी और गिरोह से भी सर
तो इस संबंध में अभी हम इनको आज गिरफ्तार करे है। इस संबंध में इनका प्रीवियस रिकॉर्ड और सारी चीज़, कोई प्रीवियस इनका कोई और जो भी होगा या और कोई इसमें इनके कोई क्राइम कर रखा होगा तो वो भी पुलिस रिमांड पे लेंगे।
करनाल के रहने वाले हैं?
सभी करनाल के रहने वाले हैं।
सर, अगर बाइक की बात की जाए, कितनी मोटरसाइकिल इसमें यूज हुई है?
दो मोटरसाइकिल थी, दो मोटरसाइकिल थी।
पाया कि कोई नशे के पदार्थ उन्होंने लिए हुए थे?
जैसे अभी मैं नहीं मान सकता कि बगैर ये सोफी हो।
सर, कोई हथियार भी बरामद हुए?
सर, हाँ जी, ये हमारा मुनक रोड से इनसे।
कहाँ से पकड़ा गया इनको? कहाँ से पकड़ा गया?
क्या
हाँ, ये क्या बरामद?
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.